नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जेएसएससी जांच पूरी होने तक नहीं निकालेगा सीजीएल का रिजल्ट। jssc CGL परीक्षा में गड़बड़ी का विरोध छात्र कर रहे हैं। इधर शाम पाँच बजे से प्रदर्शनकारियों के प्रतिनिधिमंडल की वार्ता जेएसएससी के अधिकारी से हुई है, जो विफल रही। इसी मौके पर आयोग के सचिव सुधीर कुमार गुप्ता की ओर से कहा गया है कि जब तक जांच चल रही है तब तक सीजीएल परीक्षा का रिजल्ट नहीं निकाला जाएगा। सचिव ने यह भी बताया कि अभ्यर्थियों ने पेन ड्राइव व सीडी में दिए गए सबूत के मूल स्रोत की जानकारी नहीं दी और न ही उनकी ओर से सीडी की दूसरी कॉपी दी गई। पहली वाली सीडी ब्लैक है, इसमें कोई सबूत नहीं है, इसलिए अभ्यर्थियों को पेन ड्राइव व सीडी के मूल स्रोत की जानकारी देने के लिए बुलाया गया था, लेकिन उनकी ओर से कोई जानकारी नहीं मिल पाई। बता दें, सोमवार को अभ्यर्थी छात्र संघ के तत्वाधान में सैकड़ों की संख्या में जेएसएससी कार्यालय पहुंचे और जमकर विरोध प्रदर्शन किया है। प्रदर्शनकारी अभ्यर्थी सीजीएल परीक्षा रद्द करने व उसकी सीबीआई से जांच कराने की मांग को लेकर सुबह नौ बजे से देर रात तक जमे रहे थे। वहीं कार्यालय के अंदर उपस्थित अधिकारी व कर्मचारी दिन भर बंधक बने रहे। करीब अढ़ाई बजे नामकुम सीओ बाहर निकलना चाह रहे थे, लेकिन अभ्यर्थियों ने उन्हें अंदर ही रोक दिया। इधर आक्रोशित अभ्यर्थियों ने देर शाम सात बजे के करीब हल्की पत्थरबाजी की और बैरिकेडिंग को तोड़ा, जिसके बाद पुलिस ने समझाकर प्रदर्शनकारियों को शांत कराया है। झारखंड के जल सहिया दीदी स्मार्टफोन के साथ ब्लू साड़ी में नजर आएंगी। झारखंड में जल जीवन मिशन और स्वच्छ भारत मिशन की विभिन्न योजनाओं एवं कार्यक्रमों के क्रियान्वयन का काम देखने वाली उनतीस हजार छः सौ बाईस जल सहिया अब स्मार्टफोन के साथ स्काई ब्लू साड़ी में दिखेंगी। पेयजल एवं स्वच्छता विभाग की ओर से प्रत्येक जल सहिया को एक स्मार्टफोन के लिए बारह हजार की राशि और वर्ष में दो साड़ियाँ उपलब्ध कराई गई है। मंगलवार को राजधानी रांची के प्रभात तारा मैदान में आयोजित राज्य स्तरीय जल सहिया क्षमता वर्धन सह स्वच्छता ही सेवा कार्यक्रम में मुख्यमंत्री Hemant Soren ने जल सहिया के बीच डीबीटी के माध्यम से बारह बारह हजार रुपये का हस्तांतरण और दो दो साड़ी का वितरण किया है। बता दें, मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि जल सहिया दीदी की समस्याओं को हमारी सरकार ने सुलझाने का कार्य किया है। पूर्व की सरकारों ने जल सहिया दीदियों को उनका हक अधिकार से वंचित रखा था। हमारी सरकार उनका हक और अधिकार दे रही है। सरकार ने ग्राम स्तर पर कार्यरत जल सहिया दीदियों की मानदेय राशि को बढ़ाकर दो हजार रुपये प्रति माह कर दिया है। लातेहार पुलिस ने जेजेएमपी के दो कमांडर को किया गिरफ्तार। लातेहार पुलिस ने जेजेएमपी उग्रवादी संगठन के दो सब जोनल कमांडर को ए के सैंतालीस हथियार के साथ गिरफ्तार कर मंगलवार को जेल भेज दिया है। गिरफ्तार उग्रवादी में खुर्शीद अंसारी व फेकू भुइयां उर्फ सर्वनाश पिता पूषण भुइयां शामिल हैं। बता दें, पुलिस अधीक्षक कुमार गौरव ने अपने कार्यालय में आयोजित प्रेस वार्ता में बताया कि पुलिस ने गिरफ्तार उग्रवादियों के पास से एक ए के सैंतालीस राइफल, ए के सैंतालीस का एक मैगजीन, ए के सैंतालीस का आठ गोली, तीन मोबाइल व एक जियो राउंड बरामद किया है।
उन्होंने बताया कि गुप्त सूचना मिली थी कि सदर थाना क्षेत्र के सलैया और नारायणपुर पहाड़ के तलहटी के जंगली क्षेत्र में जे जेएमपी के उग्रवादी हथियार के साथ भ्रमणशील हैं। सूचना की सत्यापन के बाद लातेहार थाना प्रभारी विनोद कुमार सिन्हा के नेतृत्व में एक टीम का गठन किया गया। गठित टीम जैसे ही उस जगह पर पहुँची तो देखा कि दो उग्रवादी हथियार के साथ एक महुआ के पेड़ के नीचे बैठे हैं। पुलिस के नज़दीक पहुँचने पर दोनों उग्रवादी भागने लगे, जिसे पुलिस ने घेराबंदी कर पकड़ लिया है। सीएम हेमंत ने 1240 करोड़ की दी सौगात। झारखंड के सीएम Hemant Soren ने चंदन कियारी प्रखंड के चंडीपुर मैदान में मंगलवार को बोकारो, रामगढ़ और हजारीबाग जिले को 1240 करोड़ संतावन लाख रुपए की सौगात दी है। उन्होंने 50 विभिन्न योजनाओं का उद्घाटन एवं शिलान्यास किया। बता दें, छत्तीस करोड़ छियालीस लाख रुपए की योजनाओं का उद्घाटन एवं बारह सौ चार करोड़ ग्यारह लाख रुपए की योजनाओं का शिलान्यास किया गया। उन्होंने कहा कि प्रदेश की सरकार गांव-गांव, टोला-टोला जाकर आदिवासी मूलवासियों की समस्याओं का निदान कर रही है। बहाली शुरू कर नौकरी दी जा रही है। वहीं भारतीय जनता पार्टी लोगों को जाति धर्म में बांटने का काम कर रही है। बीजेपी कभी भी आदिवासियों और मूलवासियों की हितैषी नहीं हो सकती। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि हम एक तरफ झारखंड की चिंता कर रहे हैं तो बीजेपी डेमोग्राफी बदलने का मनगढ़ंत झूठ फैलाकर हिंदू मुस्लिम के बीच खाई पैदा कर राजनीति रोटी सेकने का काम कर रही है। उन्होंने कहा है कि भाजपा को उखाड़ फेंकने से ही झारखंड का भला होगा। गांव-गांव जाकर ग्रामीणों की समस्या का समाधान करना होगा, तभी जाकर सही मायने में ग्रामीणों का विकास हो पाएगा। झारखंड के एक पॉइंट तीन छह लाख करोड़ रुपए दबाकर बैठी है केंद्र सरकार। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि केंद्र सरकार राज्य के कोयला मद के एक लाख छत्तीस हजार करोड़ रुपए दबाकर बैठी है। सीएम मंगलवार को बोकारो जिले के चंदनकियारी प्रखंड के चंडीपुर मैदान में समारोह को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि कोयला मद में राज्य को मिलने वाला एक लाख छत्तीस हजार करोड़ रुपए का भुगतान केंद्र सरकार ने अभी तक नहीं किया है। ये रकम मिल गई होती तो झारखंड की विकास और तेज गति से आती। उन्होंने कहा है कि हम ईडी सीबीआई से डरने वाले नहीं, हमने झारखंड लड़ कर लिया है, झारखंड के हक के लिए आगे भी लड़ाई जारी रहेगी। उन्होंने कोरोना काल से लेकर अब तक की राज्य सरकार की उपलब्धियां भी गिनाई है। सीएम ने कहा है कि पहले लोग बेटियों को बोझ समझते थे, लेकिन अब वो घर की संपत्ति है। राज्य सरकार ने कन्या समृद्धि योजना सहित अन्य योजनाओं के माध्यम से बेटियों की शिक्षा दीक्षा की व्यवस्था की है। दस हजार बीत रही शिक्षाकर्मी आज रखेंगे उपवास। बीत रही शिक्षा संयुक्त संघर्ष मोर्चा के आह्वान पर गांधी जयंती के दिन स्कूल और कॉलेज बंद रहने के बाद भी संस्थानों के दस हजार शिक्षक और कर्मचारी उपवास करेंगे। बता दें, पचहत्तर प्रतिशत अनुदान राशि में वृद्धि के संलेख की संचिका शीघ्र मंत्रिपरिषद में भेजने और कार्मिक विभाग में राज्य कर्मी का दर्जा की संचिका पर कार्रवाई तेजी से करने के लिए उपवास का ऐलान किया गया है। मोर्चा के रघुनाथ सिंह ने बताया कि पचहत्तर प्रतिशत अनुदान वृद्धि की संचिका पर शिक्षा मंत्री के अनुमोदन के बाद स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने वित्त विभाग की सहमति के लिए संचिका भेज दी थी।
वित्त मंत्री ने संचिका पर टिप्पणी की है कि वित्त सचिव से जानना चाहा है कि अभी बजट के प्रावधान करने का कोई नियम है। इसके साथ वित्त विभाग ने संचिका को शिक्षा विभाग को लौटा दी है। झारखंड कैबिनेट की बैठक 8 अक्टूबर को। झारखंड कैबिनेट की बैठक 8 अक्टूबर को होगी। cm Hemant Soren की अध्यक्षता में शाम चार बजे से कैबिनेट की बैठक बुलाई गई है। इसमें कई अहम प्रस्तावों पर मुहर लगाई जाएगी। बता दें, मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग ने जानकारी दी है कि झारखंड मंत्रिपरिषद की बैठक आगामी मंगलवार यानी 8 अक्टूबर को होगी। झारखंड मंत्रालय स्थित मंत्रिपरिषद कक्ष में शाम चार बजे से बैठक होगी। झारखंड की हेमंत सोरेन कैबिनेट की पिछली बैठक 28 सितंबर को प्रोजेक्ट भवन में हुई थी। इसमें उनचास फैसले लिए गए थे। बता दें, हेमंत सोरेन कैबिनेट ने उनचास प्रस्ताव को मंजूरी दी थी। इसमें रांची में नया मेडिकल कॉलेज और गंगा नदी पर फोर लेन पुल बनाने समेत कई अहम प्रस्ताव की स्वीकृति दी गई थी। पीएम मोदी तीन घंटे पच्चीस मिनट रहेंगे झारखंड में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सत्रह दिनों में दूसरी बार झारखंड दौरे पर आ रहे हैं। दो अक्टूबर को वे हजारीबाग की धरती से कई योजनाओं की सौगात देंगे। इसके अलावा वे मटवारी गांधी मैदान में बीजेपी की परिवर्तन यात्रा महासभा को संबोधित करेंगे। इस दौरान वे तीन घंटे पच्चीस मिनट तक प्रदेश में ही रहेंगे। उनके आगमन को लेकर प्रशासन ने पूरी तैयारी कर ली है। बता दें, दोपहर एक बजकर दस मिनट पर विशेष विमान से बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर लैंडिंग होगी। वहीं एक बजकर तीस मिनट पर हजारीबाग के लिए हेलीकॉप्टर से रवानगी होगी। वहीं एक पचपन पर हजारीबाग में जेपीए हेलीपैड पर लैंडिंग और दो बजे विनोबा भावे विश्वविद्यालय में सरकारी कार्यक्रम स्थल और दो पैंतालीस पर मटवारी कार्यक्रम स्थल के लिए रवाना होंगे। वहीं प्रधानमंत्री मोदी के आगमन को लेकर प्रशासन की सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद है। हजारीबाग शहर में सभी मुख्य जगहों पर सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं। अभी तक 100 से अधिक सीसीटीवी कैमरे लगाए जा चुके हैं। नगवा हवाई अड्डा से विभावी तक और विनोबा भावे विश्वविद्यालय से जिला परिषद चौक के मटवारी गांधी मैदान सिंघनी चौक तक सीसीटीवी लगाया गया है। बोकारो में मेडिकल कॉलेज का सपना हुआ पूरा। स्वर्गीय जगन्नाथ महतो मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल का शिलान्यास मंगलवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने चंदन कियारी के चंडीपुरी मैदान से किया है। लगभग 700 करोड़ की लागत से बनने वाले इस मेडिकल कॉलेज के साथ बोकारो वासियों का वर्षों का सपना पूरा हो गया है। बता दें, मेडिकल कॉलेज का पूर्व मंत्री स्वर्गीय जगन्नाथ महतो के नाम पर करने का निर्णय पूर्व की कैबिनेट में हुआ था। इसके लिए उनकी धर्मपत्नी बेबी देवी ने सीएम का आभार प्रकट किया है और चांदी का मुकुट पहनाकर स्वागत किया। मेडिकल कॉलेज में 100 सीटों पर नामांकन होगा एवं 500 बेड का अस्पताल बनेगा। तीन वर्षों में निर्माण कार्य पूरा हो जाएगा। वहीं 2027 में यहाँ नामांकन भी प्रारंभ करने का लक्ष्य रखा गया है। धनबाद में स्कूलों के लिए प्रेरणा बने कौशल कुमार। झारखंड के पैंतीस हजार से अधिक सरकारी स्कूल इनके कौशल के कायल हैं। इनके नाम में ही कौशल है। अपनी दूरदृष्टि, शिक्षा के प्रति उत्कृष्ट सोच और मेहनत की बदौलत उन्होंने 35 बच्चों वाले स्कूल को 200 के पार पहुंचा दिया है। स्कूल का कायाकल्प ऐसा किया गया है कि प्राइवेट स्कूल भी अनुसरण करने को तत्पर हैं। बता दें, सितंबर 2023 में नई दिल्ली में हुए जी ट्वेंटी सम्मेलन में झारखंड के प्रेजेंटेशन में सबसे अधिक चर्चा इनके ही विद्यालय व कार्यों की हुई है। जी हाँ, हम बात करें धनबाद के उत्क्रमित मध्य विद्यालय नागनगर सुसनी लेवा व उसके प्रधानाध्यापक कौशल कुमार सिन्हा की। उग्रवादियों ने वाहन चालकों को पीटा, फायरिंग कर पांच हाईवा फूका। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आगमन के एक दिन पहले उग्रवादियों ने हजारीबाग जिले के केरेडारी थाना क्षेत्र में जमकर उत्पात मचाया है। उग्रवादी संगठन ने सोमवार की देर रात करीब दो बजे एनटीपीसी के चट्टी बरियातू कोल माइन से कोयला ट्रांसपोर्टिंग लगे हाईवा में से पांच हाईवा को आग के हवाले कर दिया है। इस दौरान चालकों की पिटाई भी की गई है। जाते जाते हवाई फायरिंग कर पूरे क्षेत्र में दहशत फैला दी है। इस पूरे घटना की जिम्मेदारी विकेश तिवारी ग्रुप ने ली है। घटनास्थल पर पर्चा भी छोड़ा गया है। उग्रवादियों ने सपेटो पंचायत के पंसस अरविंद साव की गाड़ी नंबर जे जीरो दो बी आर संतानवे अठारह को भी फूंक दिया है। पीएम मोदी आज हजारीबाग से देंगे तिरासी हजार तीन सौ करोड़ की सौगात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2 अक्टूबर को हजारीबाग आएंगे। यहां से देश को तिरासी हजार तीन सौ करोड़ रुपए की विभिन्न योजनाओं की सौगात देंगे। दोपहर एक बजकर दस मिनट पर विशेष विमान से वे रांची से बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पहुंचेंगे। बता दें, यहां से हेलीकॉप्टर से हजारीबाग के लिए रवाना होंगे। वहीं जनजातीय समुदाय से संवाद करेंगे और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कमजोर जनजातीय समुदाय से संवाद कर पीएम जनमन के तहत 1360 करोड़ से अधिक लागत की परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास भी करेंगे। इसमें 1380 किलोमीटर से अधिक सड़कें, 120 आंगनबाड़ी, 250 बहुउद्देशीय केंद्र और 10 स्कूल छात्रावास शामिल है। इसके अलावा 3000 गांवों में 75,000 से अधिक विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूहों के घरों का विद्युतीकरण, 275 मोबाइल मेडिकल इकाइयों का संचालन और 500 आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन भी शुरुआत होगी। अंबा प्रसाद ने बीजेपी में शामिल होने की खबर को बताया अफवाह। बड़कागांव से कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद ने कहा है कि विरोधी उनके बीजेपी में शामिल होने की अफवाह उड़ा रहे हैं। कांग्रेस के लिए उनका परिवार समर्पित रहा है। बीजेपी में शामिल होने की खबरों का उन्होंने खंडन किया है और कहा है कि ये भ्रामक खबर है, ये विरोधियों की चाल है। सोशल मीडिया में 2 अक्टूबर को बीजेपी में शामिल होने की खबर पर कांग्रेस विधायक ने चुप्पी तोड़ी है और इसे निराधार बताया है। बता दें, सोशल मीडिया पर एक खबर वायरल हो रही थी कि बड़कागांव से कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद 2 अक्टूबर को भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो रही है। अंबा प्रसाद ने इस खबर का खंडन किया है। उन्होंने इसे बेबुनियाद एवं निराधार बताया है। अंबा प्रसाद ने कहा है कि कांग्रेस पार्टी की सच्ची सिपाही होने के नाते वह किसी दूसरे दल में शामिल होने के बारे में कभी सोच भी नहीं सकती। पूर्ववर्ती भाजपा और आजसू संगठन की सरकार के दौरान भी उनके परिवार को विरोधियों ने काफ़ी प्रताड़ित किया था। उस समय भी भाजपा में शामिल करवाने के लिए कई हथकंडे अपनाए गए थे।
बोकारो में सड़क दुर्घटना में सेना के पूर्व जवान की मौत। बोकारो के गांधीनगर थाना क्षेत्र के बैदकारो मोड़ के समीप हीरक रोड में बुधवार लगभग तीन बजे कार संख्या जे दस सी ए उनहत्तर उनचास के एक पेड़ से टकरा जाने के कारण कार चालक राकेश सिंह के दर्दनाक मौत हो गई। बताया जाता है कि राकेश सिंह डीवीसी बेरमो माइंस में कार्यरत एक प्राइवेट सिक्योरिटी एजेंसी में कार्यरत था। दोपहर को अपने बच्चों को कार्मल स्कूल से अपने घर DVC Bermo mines new colony पहुंचाने के बाद वह किसी कार्य के लिए जरीडीह बाजार गया हुआ था और उधर से लौट रहा था। उसी दौरान कार की गति तेज होने के कारण उन्होंने अपना संतुलन खो दिया और फिर कार पेड़ से टकरा गई, जिससे उसके सिर में गंभीर चोटें आई थी। झारखंड में 1200 से अधिक वोटर वाले बूथों पर नियुक्त होंगे अतिरिक्त पोलिंग अफसर। झारखंड के सीईओ के रवि कुमार ने मंगलवार को सभी जिला निर्वाचन पदाधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की। इसमें उन्होंने कहा है कि चुनाव आयोग के अनुसार 1200 से अधिक मतदाता वाले मतदान केंद्र पर एक अतिरिक्त पोलिंग अफसर की नियुक्ति की जाएगी। निर्वाचन में जीरो एरर के साथ कार्य करना है। विधानसभा चुनाव की तैयारियों से संबंधित निर्वाचन से जुड़े सभी पदाधिकारियों को भारत निर्वाचन आयोग के निर्देशानुसार प्रशिक्षण सुनिश्चित करें। वे सभी जिला निर्वाचन पदाधिकारियों के साथ निर्वाचन सदन से ऑनलाइन समीक्षा बैठक कर रहे थे। बता दें, झारखंड के सीईओ के रवि कुमार ने कहा है कि राज्य में कई पदाधिकारियों को ट्रांसफर पोस्टिंग हुई है। ऐसे में किसी जिले के ईआरओ एवं एईआरओ जिनका निर्वाचन संबंधी प्रशिक्षण नहीं हुआ है, उनकी सूची अविलंब उपलब्ध कराए ताकि उनकी समय से ट्रेनिंग कराई जा सके। सेविकाएं पाँच अक्टूबर से करेंगी अनिश्चितकालीन हड़ताल। झारखंड राज्य आंगनवाड़ी सेविका सहायिका संयुक्त संघ हर्ष मोर्चा के बैनर तले सभी सेविका सहायिका पाँच अक्टूबर से अनिश्चितकालीन हड़ताल करेंगी। इसको लेकर पर्यवेक्षिका सोनाली कुमारी ने मंगलवार को बाल विकास कार्यालय में आवेदन दिया है। सेविका सवाना बेगम ने बताया है कि आठ सूत्री मांग को लेकर प्रखंड की सभी सेविकाएँ पाँच अक्टूबर से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाएँगी। बताया है कि जब तक हम लोगों की आठ सूत्री मांगों को सरकार पूरा नहीं करती तब तक हम लोग और अनिश्चितकालीन हड़ताल पर रहेंगे। मौके पर जोहार खातून, सावित्री मुर्मू, मरियम सोरेन भी मौजूद थी। जेएमएम को झटका, कोल्हान केंद्रीय सदस्य ने दिया इस्तीफा। कोल्हान की राजनीति में झारखंड मुक्ति मोर्चा में मची भगदड़ रुकने का नाम नहीं ले रही है। कोल्हान टाइगर के रूप में जाने जाने वाले पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन जैसे कदावर नेता पार्टी को छोड़ने के बाद उनके पीछे पीछे कई नेता व कार्यकर्ताओं ने झारखंड मुक्ति मोर्चा को बाय बाय कर दिया है। इधर मंगलवार को चांडिल बाजार निवासी झारखंड मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय सदस्य पप्पू वर्मा ने पार्टी के सभी पदों से इस्तीफा दे दिया है। बता दें, पप्पू वर्मा ने प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए कहा है कि विगत 26 वर्षों से झारखंड मुक्ति मोर्चा में रहकर ईचागढ़ विधानसभा क्षेत्र में सींचने का काम किए थे। दिवंगत सुधीर महतो के साथ झारखंड मुक्ति मोर्चा को ईचागढ़ विधानसभा क्षेत्र में एक उचित मुकाम तक पहुंचाने का काम किए थे, लेकिन वर्तमान में पार्टी के द्वारा बात नहीं सुनी जा रही।
बीजेपी की परिवर्तन यात्रा सफल, हिमंत शर्मा। झारखंड में आगामी विधानसभा चुनाव के मद्देनजर बीजेपी पूरे जोश में है। दो अक्टूबर को पीएम मोदी के झारखंड दौरे को लेकर वरिष्ठ नेता पूरी तरह एक्टिव हैं। इसी क्रम में असम के सीएम और झारखंड में बीजेपी के सह प्रभारी हिमंता बिस्वा शर्मा ने कहा है कि बीजेपी ने पूरे झारखंड में परिवर्तन यात्रा निकाला था। यह यात्रा काफ़ी सफल रहा और बीजेपी के वरिष्ठ नेताओं ने इस यात्रा में शिरकत की है। हिमंता शर्मा ने कहा है कि झारखंड के लोगों ने परिवर्तन यात्रा में बीजेपी को अपार समर्थन दिया है। उन्होंने कहा है कि 2 अक्टूबर को परिवर्तन यात्रा की समाप्ति होगी और इस दौरान पीएम मोदी भी मौजूद रहेंगे। हम अपना चुनावी घोषणा पत्र 3 अक्टूबर को जारी करेंगे। बता दें कि इस नवंबर में विधानसभा चुनाव होने की संभावना है। इस महीने चुनाव आयोग मतदान की तारीखों का ऐलान कर देगा। इसे देखते हुए बीजेपी चुनाव से पहले कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती। झारखंड के पाँच खिलाड़ियों को 4 अक्टूबर को मिलेगा कैश अवार्ड। झारखंड सरकार के खेल निदेशालय की ओर से राज्य के खिलाड़ियों को 4 अक्टूबर को कैश अवार्ड प्रदान किया जाएगा। इस नगद पुरस्कार राशि वितरण समारोह का आयोजन जैप वन रांची में 12 बजे किया जाएगा, जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में मुख्यमंत्री Hemant Soren व खेल मंत्री मिथिलेश ठाकुर शामिल होंगे। इस समारोह में कुल इक्कीस खेलों के पाँच खिलाड़ियों को कैश अवार्ड प्रदान किया जाएगा। बता दें, कैश अवार्ड लेने वालों में आर्चरी के अंठावन, एथलेटिक्स के 40, फुटबॉल के 105, ताइक्वांडो के 12, हॉकी के 103, कुश्ती के 12, स्विमिंग के एक, वुशु के 50, योगासन के 6, बॉक्सिंग के 4, लॉन बॉल के 15, साइकिलिंग के 9, गटका के 13, हैंडबॉल के 12, मॉडर्न पेंटाथलॉन के 10, नेटबॉल के 43, रग्बी के एक और जिम्नास्टिक के 12, शूटिंग के 3, वेट लिफ्टिंग के 5 व कबड्डी का एक खिलाड़ी शामिल है। झारखंड ने तमिलनाडु को 11 गोल से हराया। रांची मोराबादी के मरांगोम के Jaipal Singh astroturf hockey stadium में चल रही चौदहवीं राष्ट्रीय सब जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप के दूसरे दिन मंगलवार को मेजबान झारखंड ने तमिलनाडु को 11-0 से पराजित किया है। बता दें, अन्य मैचों में पंजाब ने आंध्र प्रदेश को 6-3 से हराया, जबकि अरुणाचल प्रदेश ने दादरा नगर हवेली को 3-0 से पराजित किया है। वहीं महाराष्ट्र ने चंडीगढ़ को 2-1 से और कर्नाटक ने हॉकी हिमाचल प्रदेश को 4-1 से हराया है। इससे पहले हॉकी इंडिया के कोषाध्यक्ष Shekhar J Manoharan, Olympian Ajit Lakra, hockey Jharkhand के महासचिव विजय शंकर सिंह ने खिलाड़ियों से परिचित प्राप्त कर मैच शुरू कराया है। कांटा टोली फ्लाईओवर का उद्घाटन 4 अक्टूबर को। झारखंड सरकार 3 और 4 अक्टूबर को राजधानी को दो तोहफा देंगे। मुख्यमंत्री 3 अक्टूबर को कांके के सुकुरहाटू में तैयार ट्रांसपोर्ट नगर के फेज वन और 4 अक्टूबर को कांटा टोली फ्लाईओवर का उद्घाटन करेंगे। तीन अक्टूबर को ही मुख्यमंत्री सुकुरहाटू के आईटीबीपी कैंप के पास आयोजित समारोह में ट्रांसपोर्ट नगर के फेज टू का शिलान्यास भी करेंगे। बता दें कि ट्रांसपोर्ट नगर का फेज वन और कांटाटोली फ्लाईओवर लगभग तैयार है। उद्घाटन के बाद दोनों जगहों को चलायमान कर दिया जाएगा। वहीं कांटाटोली फ्लाईओवर में रैंप का निर्माण बाद में किया जाएगा। फ्लाईओवर पर खादगाड़ा बस स्टैंड के पास नामकुम की ओर से जाने के लिए और उसके सामने पेट्रोल पंप के पास लालपुर जाने के लिए रैंप का निर्माण किया जाना शेष है।
जेबीवीएनएल तीन अक्टूबर से बिजली बिल माफी का प्रमाण पत्र देगा। जेबीवीएनएल रांची सर्किल मुख्यमंत्री ऊर्जा खुशहाली योजना के तहत बिजली बिल बकाया माफी योजना के लाभुक उपभोक्ताओं को प्रमाण पत्र देगा। इसके लिए रांची सर्किल द्वारा तीन से पाँच अक्टूबर तक कैंप लगाया जा रहा है। यह जानकारी रांची अधीक्षण अभियंता डीएन साहू ने दी है। उन्होंने बताया है कि रांची सर्किल के तहत कुल तीन लाख सत्तर हज़ार नौ सौ छियानवे लाभुकों का तीन सौ करोड़ रुपए का बिल माफ हो चुका है। उत्पाद सिपाही दौड़ में जान गंवाने वाले के परिवारों को चार चार लाख रुपए मुआवजा। धनवार के पूर्व विधायक निजामुद्दीन अंसारी ने कहा है कि उत्पाद सिपाही बहाली के लिए आयोजित दौड़ में जान गंवाने वाले अभ्यर्थियों के परिवार को चार चार लाख रुपए का मुआवजा मिलेगा। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने बुधवार को इस प्रस्ताव को स्वीकृति प्रदान की है। उन्होंने इस संबंध में पूर्व में घोषणा भी की थी। ज्ञात हो कि अगस्त में शुरू हुई सिपाही बहाली दौड़ के दौरान राज्य में कुल सत्रह युवकों की मौत हो चुकी है। वहीं कई बीमार होकर इलाजरत हैं। अभ्यर्थियों की लगातार मौत की घटनाओं को देखते हुए मुख्यमंत्री ने संज्ञान लिया था और कुछ कुछ दिनों के लिए दौड़ स्थगित करने का भी निर्देश दिया था। बाद में निगरानी और सुविधाएँ बढ़ाते हुए भर्ती प्रक्रिया शुरू की गई थी। हमें सौगात नहीं, अपना हक चाहिए, सुप्रियो भट्टाचार्य। खनन रॉयल्टी का बकाया एक लाख छत्तीस हजार करोड़ मामले पर झामुमो ने सख्त रुख अपना लिया है। पार्टी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को आगाह करते हुए कहा है कि हम खैरात नहीं मांग रहे हैं, अपना हक मांग रहे हैं। हम लड़कर संघर्ष करके हर चीज़ लेना जानते हैं। झारखंड का गठन इसका प्रमाण है। अगर दिल्ली में उजाला कायम रखना है तो हमें झारखंड की चौहद्दी बांधने पर मजबूर न करे। हमें सौगात नहीं, अपना हक चाहिए। हमारा पैसा पूंजीपतियों, अडानी और अंबानी को देने को देने के लिए नहीं है। ये बातें झामुमो के महासचिव एवं प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने पार्टी कार्यालय में प्रेस वार्ता के दौरान कही। सुप्रियो ने कहा कि पंद्रह दिन के अंतराल में दो अक्टूबर को प्रधानमंत्री झारखंड दौरे पर आ रहे हैं। आखिरकार प्रधानमंत्री और भाजपा को चुनाव के वक्त ही आदिवासी क्यों आयात आते हैं। झारखंड आंदोलनकारी मंच ने दिया धरना। झारखंड आंदोलनकारी मंच ने मंगलवार को समाहरणालय के समक्ष एक दिवसीय धरना दिया है। अध्यक्षता मंच के जिला अध्यक्ष सत्येंद्र सिंह ने किया। सिंह ने कहा है कि झारखंड निर्माण में अहम भूमिका निभाने वाले आंदोलनकारी आज भी अपेक्षित हैं। अलग राज्य बनने के बाद लगा कि राज्य का सर्वांगीण विकास होगा, लेकिन आज भी बाहरी लोगों का राज्य में दबदबा है। राज्य की Hemant Soren की सरकार ने बहुत सारे काम किए, जैसे मैया सम्मान योजना, 200 बिजली बिल माफी, सर्वजन पेंशन योजना, अबुआ आवास समेत कई कल्याणकारी योजना शामिल है। उन्होंने कहा है कि चिन्हित आंदोलनकारियों को पचास हजार मासिक पेंशन दिया जाए ताकि उन्हें हक मिल सके। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.